गंदवानी में पति-पत्नी के विवात को लेकर पीडिता के परिवार के मध्यापसी पंचायती चल रहे थी वहीं शाम करे 5 बजे लगभग पीडिता के सिसराल पक्ष के परिवार के लोग उतेज़त होकर पीडिता का पती विक्रम और उसके परिवार के लोगो द्वारा पीडिता और उसके परिवार जनों के साथ मारपीड का अरप शब्दों का प्रयोग किया गया वहीं पीडिता को उसके सिसराल महिला के साथ मारपीड का वीडियो सोशल मीडिया पर वारल हो गया पीडिता की रिपोर्ट पर्थाना गंधवानी पर आठ लोगों रिपोर्ट दर्थ की गई है तो वहीं सास ससुर को गिरफतार कर लिया गया वहीं बाकिये जल्दी आरुपियों को गिरफतार किया जाएगा हम्धवानी पुलीस द्वारा को अरिक कारिवाई करते हुए एं खिल दिन डिन तिविस पांच और इसको माला के साथ मात बिट का जो विजिवारे रोगा था उसमें गंधवानी पुलीस द्वारा तंसक वरिक्कार्यवाई करते हुए आरोप्य की पैचान कर ताना गन्वानी पर अपराद पंजीबत कर लिया है मामला यह था कि पती-पत्नी के विवाद को लेकर ग्राम पानवा और ग्राम गोदर के बीच बातचीत चल रही थी इसी दोराण महिला के सस्राल पक्ष उसके पती और उसकी नरद और अन्य परिवारजनों दुवारा महिला के साथ मार्पीट की गई थी जिसको विडियो वैरल हुआ था उसमें महिला की रिपोर्ट पर अपराद पंजीबत कर विवेचना में लिया गया है अपराद में महिला के साससुर को गिरफतार कर लिया गया है बाकी आरोपियों को जंदी पकड़ गिरपतार कर लेंगे देरिक्षक केलाज बारिया ठाना प्रबारी गन्दवानी चिलाधार